परिचय। नमस्कार बच्चों, यह जंगल है। यहाँ रहने वाले जंतुओं को जंगली जानवर कहते हैं। जंगल जंगली जानवरों का संसार होता है। जंगली जानवर धरती पर पाए जाने वाले उपयोगी और दिलचस्प जंतु होते हैं। आइए इन जंगली जानवरों के बारे में और जानें। आओ सीखें। प्रमुख जंगली जानवरों को पहचानना। जंगली जानवरों के प्राकृतिक आवास के बारे में जानकारी प्राप्त करना। जंगली जानवरों द्वारा खाए जाने वाले भोजन की जानकारी पाना। जंगली जानवरों का महत्व समझना। जंगली जानवर। जंगल जंगली जानवरों का प्राकृतिक आवास होता है। इन्हें जंगली कहते हैं क्योंकि ये किसी को चोट पहुँचा सकते हैं। शेर बड़ा और ताकतवर होता है। वह जंगल का सबसे ताकतवर जानवर होता है, इसलिए इसे जंगल का राजा कहते हैं। शेर दूसरे जानवरों का मांस खाता है। चीता जंगल का सबसे तेज जानवर होता है। वह भी बड़ा और ताकतवर होता है। जिराफ जंगल का सबसे लंबा जानवर होता है। बंदर काफ़ी समझदार और शरारती होता है। भालू अधिक बालों, तीखे पंजों, बड़े दांतों वाला होता है। यह बहुत ताकतवर होता है। जंगल में पक्षी और कीड़े भी रहते हैं। जंगली जानवरों का आवास। क्या आप जानते हैं कि जंगली जानवर जंगल के भीतर प्राकृतिक आवासों में रहते हैं? ये आवास जंगली जानवरों को अत्यधिक गर्मी, सर्दी और बरसात से बचाते हैं। शेर मांद में रहता है। ये अपने परिवार के साथ समय बिताना पसंद करता है। जब इसे भूख लगती है, तब यह बाहर आता है। बाघ गुफा में रहता है। बंदर पेड़ पर रहता है। वह एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर झूलता रहता है। यह हमेशा समूह में रहता है। मगरमच्छ पानी में रहता है। चमगादड़ पेड़ों पर रहते हैं और आसमान में उड़ सकते हैं।
जंगली जानवरों का भोजन। आओ देखें कि जंगली जानवर भोजन के रूप में क्या खाते हैं। शेर, बाघ और गिद्ध मांसाहारी जानवर हैं। वे दूसरे छोटे जानवरों का मांस खाते हैं। हिरन, जिराफ और खरगोश शाकाहारी जानवर हैं, क्योंकि वे सिर्फ़ पेड़ पत्ते खाते हैं। भालू और कौवे जैसे जानवर सर्वभक्षी कहे जाते हैं, क्योंकि वो मांस और पेड़ पत्ते दोनों खाते हैं। सियार, गिद्ध और लकड़बग्घा इत्यादि को शवभक्षी कहते हैं, क्योंकि ये मृतक जानवरों का मांस खाते हैं। भोज्य पदार्थ और अन्य सामग्रियों के लिए जंतु। जंतु हमारे लिए उपयोगी होते हैं। शेर, सांप और मगरमच्छ जैसे जानवरों से हम फर और चमड़ा प्राप्त करते हैं। हाथी दांत से सुंदर गहने और सजावटी सामान बनते हैं। मछली के यकृत से निकाले गए तेल का दवाइयाँ बनाने में उपयोग होता है। वन्य जीवन को बचाएँ। जंगली जानवर पृथ्वी का आवश्यक अंग हैं। वे पारितंत्र में संतुलन बनाए रखते हैं। मनुष्यों द्वारा वनों को नुकसान पहुँचाने और पेड़ों की अत्यधिक कटाई से जंतु जीवन को खतरा उत्पन्न हो गया है। कुछ लोग जंगली जानवरों को सिर्फ़ अपने शौक के लिए मारते हैं। बंगाल टाइगर जैसे कुछ जानवर दुर्लभ हो चुके हैं। इसलिए हमें जंगली जानवरों की रक्षा करनी चाहिए। वन्य जीवन बचाएँ, पृथ्वी बचाएँ। हमने क्या चर्चा की? जंगली जानवर सजीव होते हैं। ये जंगल में रहते हैं, जो कि इनका प्राकृतिक आवास है। जंगली जानवर मांसाहारी, शाकभक्षी, सर्वभक्षी या शवभक्षी हो सकते हैं। जंगली जंतु बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और हमें उनकी रक्षा करनी चाहिए।